मैं आपका विशेश रूप से धन्यवाद करना चाहता हूँ हमारे ख्याडियों की तैयारी में कोई कमी नहीं छोड़ी जिसके बलबूते हमारे यहां प्रतिववान प्लेयर्ज टोक्यों अलम्पिक्स में देश का प्रतिनिदिव करने जा रहे हैं आपके आदेश पर खेल मंत्राले ने किसी तरह की कमी खिलाडों की सुविधा में नहीं रखी है टॉप स्कीम से लेकर डीजी साही से लेकर खेल मंत्राले ने हर तरह से प्रयास किया है कि हमारे खिलाडियों को सुविधाय मिले माने परदानमंत्री जी खेल एक ऐसा क्षेत्र है जो बिना किसी बेदवाब, जाती, धर्म, समुधाई के बंदन्ज के 130 क्रोड भारतियों को एकता के सूतर से जोडता है देश के 22 राजियों से 18 खेलों के 126 एथलीट्स टोक्यो लंपिक्स में 130 क्रोड भारतियों का प्रतिनिदत करेंगे माने परदानमंत्री जी आपकी खेल के प्रतिय अभिरुटी खेलों को बढ़ावा देने के आपकी कारेश है आपके द्वारा खेलाडियों को दिया गया प्रोस्ताहन हमेशा सरहनिये और प्रेना दायक रहा है क्रोणा महमारी जैसी विशम प्रिस्कितियों के दुरान भी आपने खिलाडियों का मनोबल नहीं गिरने दिया और समय समय पर आपने खिलाडियों से वारतालाब करके उनका मार्ग दर्शन भी किया है और उन्हें जोज से सरोबार भी किया है जैसा कि हम सब जानते हैं, हाली में आपने समझ देश वासियों से टोक्यो उलम्पिक्स जाने वाले खिलाडियों का मनुबल बढ़ाने के लिए चीर फॉर इंडिया का आवाहन भी किया था और मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ, देश बर के कोने कोने, लेल अदाग से लेकर कन्या कुमारी तक गुजराच से लेकर अरुनाचल तक लोग सेलफीज भी खीच रहे हैं, डाल भी रहे हैं, खिलाडियों का मनुबल भी बढ़ा रहे हैं, और आज जब आप इस कारेश्रम के माध्यम से शुरुवात करेंगे, कल से पूरे देश के लोग हमारे अलंपिक खिलाडियों को अपना अशीरवाद, योगदा, सैयोग देने के लिए और चेयर करने के लिए एक जुट हो जाएंगे, आपके ही इस प्रयासों की वज़ा से समस्त भारत में उलंपिक्स के ब्रती जागरुकता इवन लगाव और बढ़ गया है, मैं मानता हूँ कि आपके कुशल नेतर्तव से हमारे खिलाड़ी अपना पर्चम लहराने और देश को मैडल दिलाने में जुरूर कामयाब होंगे और इस उलंपिक्स में हमारे खिलाड़ी अपना सर्वोच पर दर्शन करें, मैं तुमें इतना ही कहूँगा सभी खिलाड़ी भाई और बहनों को, जब आप जा रहे हैं, तो देखिए देश के परधान मंत्री जी आपसे बात करके आपका मनुबल बढ़ा रहे हैं, मैं एक ही संदेश देना चाहता हूँ, साथ तुम्हारे पूरा देश, बस तुम आगे बढ़ते जाना, भारत मा का यही संदेश, डोकी उलंपिक में मैडल जीत कराना, एक बार फिर मानिये परधान मंत्री जी का बहुत बहुत अभार, अभिनंतन, धन्यवाद, और सभी खेल संगों का और सभी ख्राडियों का बहुत बहुत धन्यवाद, जै भारत, जै ही। प्राइब जै टोक्यों जाने से पहले अपने देश के परधान मंत्री जी से शुख कामना और अशिरवाद ले, I would like to share with the Honourable Prime Minister की हमारा जो डेलिगेंशन टोक्यों जारा है, उसमें 67 मेल अथलीट, 52 फीमेल अथलीट, 58 टीम ओफिशल्स, 43 अल्टरनेट अथलीट और अथलीट और अथलीट और अथलीट से टोक्यों के लिए जाएगा, जिसमें 90 अथलीट और अफिशल्स होंगे, भारत के अथलीट और अफिशल्स जो विदेश में ट्रेन कर रहे हैं, वहें डिरेक्ली वहीं से टोक्यों जाएगे, National Sports Federation, Ministry of Youth Affairs and Sports, Sports Department of India and Mission Olympic Health, ने जो पिछले पांच साल में सपोर्ट किया है अथलीट का ट्रेनिंग के लिए, Indian Olympic Association इन सब का तह दिल से धन्यवाद करना चाहती है, I would also like to credit all our athletes who have personified the meaning of true sports person spirit, as they have faced difficult circumstances with courage, determination and intense focus to achieve their goals, Honorable Prime Minister Sir, भारत का पूरा कंच जो चोक्यों जा रहा है, is looking up to you sir, and the example you have set for us to forge ahead on our path to achieving excellence for India, इस विशे में, I am confident that your best wish will go a long way in adding to the motivation of our athletes as they compete to bring glory to our country, I conclude by conveying my sincere thanks to all present here today for showing their support and best wishes to the athletes and officials representing India in the Tokyo Olympics, may our athletes feel the strength and prayers of every Indian citizen cheering from them for their home, thank you Honorable Prime Minister Sir, thank you everyone, अब मैं चोक्यों जाने वाले एथ्लीट से रिक्वेस्ट करूँगा, कि वे मानने प्रदान मंत्री जी से समबाद करें, सबसे पहले मैं दिपिका कुमारी जी से अन्रोद करूँगा, दिपिका जी नमस्ते, नमस्ते सर, दिपिका जी पिछली मन की बात में मैंने आपकी और कई साथ्यों की चर्चा की थी, अभी पेरिस में गोल जीतकर आपने जो करिश्मा किया, उसके बाद तो पुरे देश में आपकी चर्चा हो रही है, अब आप रैंकिंग में वर्ल्ड नंबर बन हो गई हैं, मुझे पता चला है कि आप बच्चपन में आम थोड़ लेख लिए निशाना लगाती थी, आम से शुरू हुई आपकी यात्रा बहुत खास है, अपनी इस यात्रा के बारे में देश बहुत कुछ जानना चाहता है, अगर आप कुछ बताएं तो अच्छा होगा, मुझे बहुत पसंट था, इसलिए है स्टोरी परी, मैंने बैंबुग परो से स्टार्ट किया था, और फिर देडे देडे में मौड़न बोग परे रएंती स़, बहुत अच्छी रही, स्टार्टिंग में थोड़ा सा स्ट्रगल वुआ तो निक्रस फैसलिटीज में अची में थी। उसके बाद एक सब आज़ करने के बाद काकी अच्छी पैसलिटीज में निसर और काकी अच्छी ओच भी मिलें। दिपिका जी जब आप सपलता के इतने सिखर पर पहुंच जाते हैं तो लोगों की आपसे अपेक्षाइब भी बढ़ जाती है अब सामने ओलेंपिक जैसा सबसे बड़ा इवेंट है तो अपेक्षाओं और फोकस के बीच आप संतुलन कैसे बना रही है सर उम्मीदे तो हैं लेकिन सबसे जादा उम्मीदे खुद से होती है और हम यहीं पर फोकस करें कि जितना अभी ध्याने अपने प्राक्टिस पर हो और कैसे मुझे परफॉर्म करना है इस चीज़ पर मैं सर जादा फोकस कर लिए से लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई कि आपने विशमताओं में हार नहीं मानी आपने चुनोत्यों को ही ताकत बना लिया है और मैं देख रहा हूँ कि स्क्रीन पर मुझे आपके परिवार जन भी दिखाई दे रहे हैं मैं उनको भी नवश्कार करता हूँ देश को पूरा भरोसा है कि आप ओलेंपिक में भी ऐसे ही देश का गौरों बढ़ाएगी आपको मेरी डेर सारी शुबकामना है प्रमिन कुमार जादव जी से बात करते हैं प्रमिन जी नमस्ते प्रमिन जी मुझे बताया गया कि आपकी ट्रेनिंग पहले एथ्लिट बनने के लिए हुई थी हाँ आप ओलेंपिक में दिरंदाजी के लिए देश को रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं यह बढ़लाव कैसे हुआ सर पहले मैं एटलेटिक्स करता था तो मेरा सिलेक्शन गवर्मेंट के अच्छा कर सकते हो तो उसके बाद मुझे आर्चेर गेम दिया गया तो उसके बाद मैंने आमरा होती में आर्चेर गेम कंटिन्यू किया अज़ा और इस बनलाव के बावजूद भी आप अपने खेल में कांट्फिडन्स और पर्फेक्शन कैसे लाएं सर मेरा एक्चली घर से इतना अच्छा नहीं है मतलब थोड़ा फाइनेंशियल कंडिशन ठीक नहीं है मेरे सामने आपके माता जी पता जी दिख रहे हैं मुझे मैं उनको भी नवश्कार करता हूं मुझे पता घर जाके मुझे भी मजदूरी करने पड़ेगी इस अच्छा तो यहां मेनत करके आगे कुछ अच्छा करना है इसलिए मैं इसमें केंटिन्यू किया देखिए आपके बच्पन के कठीन संगर्श को बारे में काफी जानकारी लिए है और आपके माता पिता ने भी जिस प्रकार से पिता जी दिहारी मजदूरी से लेकर आज देश का प्रतिनीदी त्व करने तक की आत्रा बहुत प्रेड़ा दाई है और ऐसे कठीन जीवन आपने बिताया है लेकिन लक्ष को कभी अपने आखों के सामने से हटने नहीं दिया आपके जीवन के सुर्वाति अनुभों ने चेंपियन बनने में आपकी क्या मदद की सर जहां मुझे खुद कम मतलब लगता था कि यहां थोड़ा ज्यादा मुश्किल है वहां मैं यही सोचता था कि अभी तक जितना भी किया अगर यहां हार मांजाओंगा तो सब कुछ खतम हो जाएगा इस यह अच्छा कि ज्यादा और कोशिश करके इसको सफल करना है प्रविट जी आप तो एक चेंपियन है ही लेकिन आपके माता पिता भी मेरी दुरस्टी से चेंपियन है तो मेरी इच्छा है कि माता पिता जी से ज़रा बात करूं मैं नमस्टार जी नमस्कार पित्री करते हुए अपने बेटे को आगे बढ़ाया और आज आपका बेटा ओलेम्पिक में देश के लिए खेलने जा रहा है आपने दिखा दिया कि महनात और इमानदारी की ताकत क्या होती है अभी आप क्या कहना चाहेंगे प्रविन लाजन फुड़ जाओ प्रविन जेपा टिमागा चेर मुल्याइजे तीसोदा तेन्दी जाओं फुड़ प्रविन सार को ओलिम्पिक क्योंनी आओ वाह प्रकुर्थी परियाएत ना हाँ परियाए परियाएत देखिये आपने साबित कर दिया है कि अगर कुछ करने की चाह हो तो परेशानिया किसी को रोक नहीं सकती आपकी सफलता से ये भी सपस्ट हो गया कि ग्रास रूट सतर पर अगर सही चैन हो तो हमारे देश की प्रतिभाग क्या नहीं कर सकती प्रमिन आपको बहुत बहुत शुप कामना है मेरी और फिर से एक बार आपके माता पिता जी को भी प्रणाम है और जपान में जम कर खेलिएगा अच्छा आप हम निरत चोपड़ा जी से बात करेंगे नमस्ते सार देरत जी आप तो भारतिय सेना में है और सेना के ऐसे कौने से अनुभव है जो अनुभव वो कौन सी ट्रेणिंग है जिसने आपको खेल में इस मुकाम तक पहुंचने में मदद की सार देखो produced by अच्छा भी बगारतिय सेना को जोइन कीआ और उसके बाद से मैं अपना गेम में फूकस कर रहा हूं और भारतिय सेना मुझे जितनी फैसलिटी और जो मुझे चाहिए और जो भारत सरकार सब कुछ मुझे प्रवाइड कर से और मैं अपना पूरा मन लगागे मैनत कर रहा हूँ निरज जी मैं आपके साथ साथ आपके पूरे परिवार को भी देख रहा हूँ आपके परिवार को भी मैं प्रणाम करता हूँ निरज जी मुझे ये भी बताया गया है कि आपको इंजरी हो गई थी लेकिन फिर भी आप इस साल अपने राष्ट्रे रिकॉर्ड बना दिया है आपने अपना मनोबल अपने प्रैक्टिस को यह सब कैसे संभाले रखा मैं मानता हूं सर की जो इंजरी है वो एक स्पोर्ट का पार्ट है तो जो मैंने 2019 में काफी मैनत की थी उस साल वर्ल्ड चैमिशी को मारी इस आपको स्पोर्ट की इंजरी पर भी स्पोर्ट परिट दिखता है सर क्योंकि हमारा यही सफर है कुछ साल का हमारे कैरियर होता है और हमको अपने आपको मोटिवेट करना होता है तो मेरे एक साल इसकी वज़य से खराब हो गया था क्योंकि मैंने त्यारी काफी की थी वर्ल्ड चैमिशीट के लिए और रेसन्द चैमिशीट के लिए लेकिन कि अपना पूरा फोकस अलम्पिक पर किया और दुबारा से कमबेक किया अच्छे से मैंने फर्स्ट कॉम्पेटिशन के लाउस में ऑलम्पिक क्वालिफाई कर दिया था उसके बाद फिर करोना की वजए से अलम्पिक पॉस्पोन हो गया तो फिर अपनी तैरी कंटिनू रखी सार और फिर उसके बाद जो दुबारा से कॉम्पेटिशन खेल ले और फिर अपनी बैस्ट करके नेसल रिकोर्ड किया और अभी भी सार पूरी मैंद कर रहे हैं कोसिस करें कि जितना अच्छा हो सके उतना बढ़िया करके हैं ओलम्पिक में निरजी बहुत अच्छा लगा आप से बात करके मैं एक महत्रफण बात आपसे कहना चाहता हूं आपको अपेक्षाओं के बोज तले दबने की ज़रूत नहीं है आप अपना शत प्रतिशत दीजिए बास यही मिजाज बिना किसी दबाव के पूरा प्रयास किजिए मेरी आपको बहुत छुब कामना है और दूती जी नमस्ते आपके तो नाम का ही अर्थ है चमक दूती का मतलब ही होता है अब हाँ और आप खेल के जरिये अपनी चमक बिखेर भी रही है अब आप ओलेंपिक में अच्छा जाने के लिए तैयार है इतनी बड़ी प्रतिश्यक्तों आप कैसे देखती है आप देले क आपके ये बता देते हूं मैं एक एक वीवर्स फामिल से दिलाव कर देखती है अच्छा जब मेरे घर मेरे घर मेरे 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 से किट्सेश करते ते कि इतना लिए पाइदा दर रहे है तो बूत करिक्षा में थे खाने के लिए नहीं तो पापा का इंकम पी बूत कमी लो कि मेरे मेरे सामने है तो मेरा म councils पाइदा। आज बद बदा हो सकती है तो आज स्पोर्स के बदला इसे इसे मेरे बदाला हुआ है तो अज एक आप शो और अशना दोंगे आप हैं को अजो नहीं से सीम लगद आप शोर को तो जिन्हों ने मुझे आपके शिर्ट के बादम से यह को बदा है आपको कि इतना चालेंज करें कि इतना जिक्तर साहिए मैं आज़े यहां दापको मेरा मन में वही है मैं जो साथ आलपिक जाहन के सेकें आलपिक जाहन के दोग्से लंदे कि इस पर्सपट किया तक शीक्सियर के बाद है दूती जी आपकी वर्षों की मेहनत का फैसला पूची सेगंड में होना होता है हार और जीत में पलक जपगने भर की देर होती है इसका सामना करना कितरा मुष्टिल होता है प्रणी करना पड़ता है और हमेसा चालेंज कर लेना बड़ता है कि को ब्लॉग स्टाड़न आपको डिस्पल्फाई करके निकाल देगे तो साल हर चीज को धान दे करना पड़ता है नर्वस तो रहता है मन में डर भी आता है लेकिन में हिमत के साथ लड़ाई करती हूं दुति जी आपने देश के लिए बहुत से रिकॉर्ड बनाये हैं देश को उम्मीद है कि आप इस बार उलिम्पिक पोडियम पर जरूर अपनी जगह बनाएगे आप निर्विक होकर खेलों में भाग लिजिए पूरा भारत अपने उलिम्पिक खेलाडियों के साथ हैं मेरी आपको बहुत शुप काम नाये और आपके माता-पिता को कुमार जी से बात करते हैं आसी जी नमस्कार आपके पिता राष्टियस तरगे कबड़ी खिलाडी थे और आपके परिवार में कई खिलाडी रहे हैं आपने बॉक्सिंग क्यों चुनी तो बजस्तिर के जेए विप्किया की ख्याएं मेरे घर के खाथ बाहूल कीऺपरनों परिजेद का नेहीं बॉक्सिंग किया हैं फारता द खीम उजब धर कुछ साथ मेरे अच्छी लेवल के लिए जिए कर आपके धेश बीसरोने में कितिया थे गयि अधर binds बाड़्त्यब करने के लिए का गया मैं पतला था और जादा जादा नहीं था तो उस वर से मैंने सुचा कि रेस्लिंग तो नहीं कर पाऊँगा तो इसलिए मुझे शाद बॉक्सिंग करने चेहे तो वैसे जब जुखाव हुआ बॉक्सिंग तरफ इसी तरही है आसे जी आपने कोविड से भी लड़ाई लड़ी है एक खिलाडी के तौर पर आपके लिए कितना कठीन रहा आपका खेज आपकी फिटनेस प्रभावित नहों इसके लिए आपने क्या किया और मैं जानता हूं आपने इस क्रुशल टाइम में अपने पिता जी को भी खो दिया ऐसे समय भी आपने इस जो मिशन को लेके निकले थे उसमें जराबी दरदर होने नहीं दिया तो मैं जुरूर आपके मन के भाव जानना चाहूंगा कि सर पचीस दिन पहले कॉम्टिशन के पचीस दिन पहले मेरे पीदाजी की पुर्ति हो गई थी इस पदसे मैं काफी सद्मे में था कि मैं इमोशनली बहुत हर्ट हो चुका है काफी प्रॉल्म जो है मुझे उस टाइम फेस करने पड़ी तो उस टाइम मुझे सबसे आज ज बार-बार मोटिवेट खी कि मुझे मेरे फादर का सपना पुरा करना चाहिए जो जिस सपने की शुरूत में और में बॉक्सिंगी शुरूत में जो ननने सपना देखा था मिला निया तो सारा काम छोड़के उनने मुझे मुझे फिर से कैम जॉइन करने के लिए का कि आप जाओ और जो फादर काव का सकना है उसे पूरा कीजिए तो सर जब मैं स्पेन में था जब मैं पॉविट पोजिटिव हो गया था तो उस टाम मुझे सिम्टम थे सर तो कुछ दिन मुझे सिम्टम रहे वहां पे लेकिन सर वहां पे फैसिलिटी थोड़ी में लिए स्पेशल कर दो आएक ऐभलेवल किरी आ गया था सर जहां पर प्रेइडिस करता था था फूड़ी फीटमेस लेकिन फिर भी सर आफी टाइम लगग्या रिकवरी के लिए करोना से तो रिकवरी के लिए क्लम का फिर जब मैं पापीस इंडिया तो फिर जब मैं रिटर्न हुआ तो महां प फिर से बाप्रिस लाने के लिए आसेज जी आपके परिवार जनों को भी मैं प्रणाम करता हूँ और आसेज जी आपको याद होगा सचिन तेन्डूटकर जी एक बड़ी महत्पपुन खेल खेल रहा है थे और उसी समय उनके पिता जी का स्वरवास हुआ था लेकर उन्होंने खेल को प्रात्विक्ता दी और खेल के माध्यम से अपने पिता को सर्धांज ली दी आपने भी वैसी कमाल की है आपने आज अपने पिता जी को खोने के बावजूद भी देश के लिए खेल के लिए पूरा मन बचन एक प्रकार से जुट गए हैं आप सचमुच में आपका उधार बड़ा प्रेरग हैं आप एक खिलाड़ी के तोर पर हर मार विजेता साबीत हुए है इसके साथ ही एक व्यक्ति के तोर पर आपने शारीजुक और भावनात्वक चुनवतियों दोनों पर विजे प्राप्तगी है आपसे पुरे देश को भावत उमीद है हमें विश आपको बहुत शुब कामना है आपके परिवार जनकों भी मेरा प्रणाम है आईए हम सब क्या परिचित चहरा है परिचित नाम है हम मेरी कौम से बात करते हैं मेरी कौम जी नमस्ते आप तो ऐसी खिलाड़ी है जिन से पुरा देश प्रेणा लेता है इस ओलेंपिक दल में भी बहुत से खिलाड़ी ऐसे होंगे जिनके लिए आप स्वेम भी एक आदस रही है अगर वो भी आपको फोन करते ही होंगे और अगर फोन करते हैं तो आपको क्या पूछते हैं सर गर में सब मेरे लिए दुआ करें कि वो लोग बच्चे लोग जादा मेरे को मिस करते हैं सर और मैं समझाती हूं कि मामा देश के लिए दराई के लिए जा रही हूं और आप लोग घर में पापा का उसका जो भी बोल रहा है उसको फोलो करना है और घर में आप लोग प्यार से रहना है बहार नहीं निकलना है कोविद की वज़े से सर वो लोग भी बहुत घर में बोरिंग हो जा रहे हैं, ओनलाइन क्लासेश ले रहा है, लेकिन इतना ओपन नहीं हो रहा है, बचलों का खेल गुड बहुत पसंद करता है, सर दोस लोग खेलने में भी बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन इस बार कोविद बज़े से सारे दोस लोग से भी दूर हो रहा है, और मैं बोला, यह मामले में हम लोग फाइट करना है, अच्छा रहना है, और सुरक्सित रहना है, सेस्ती रहना है, और मैं भी देश के लिए लराई के लिए जा रही हूं, और मैं चाती हूं कि आप सुरक्सित रहो, और मैं भी सुरक्सित रहे और देश के लिए अच्छा करने के लिए मैं कोशिस करती हूँ यही बात होती है सर मेरे सामने दिख रहे हैं सब लोग आज़ा वैसे तो आप हर पंच में चेंपियन है लेकिन आपका सबसे फेबरेट पंच कौन सा है जॉब हूग अपरकट या कुछ और और यह भी बताएगा कि यह पंच क्यों आपका फेबरेट है तो इसमें कोई भी लोगो मिस नहीं कर पाते है लगना ही तो लगना ही है बस मैं जानना जाहता हूँ कि आपका फेवरेट खिलाडी कौन है सर मेरा फेवरेट खिलारी तो बॉक्सिंग में सर हीरो है इंस्पिरेशन है मोहमब अली है सर उससे मेरो को इंस्पार होके चुनाओं सर मेरे कवाम जी आपने बॉक्सिंग की करीब परिब हर अंतराष्ट्य प्रतिविगिता जीत ली है आपने कहीं कहा था कि ऑलिम्पिक गोल्ड आपका सपना है यह आपका ही नहीं पूरे देश का सपना है देश को उमीद है कि आप अपना और देश का सपना जरूर पुरा करेगी मेरी आपको बहुत शुक्वाबना है और आपके परिवार जनों को प्रणाम है आईए प्वी सिंदुजी से बात करते हैं सिंदुजी नमस्ते सिंदुजी मुझे पताया गया कि आप टोक्यो ऑलम्पिक से पहले अलम्पिक साइज कॉर्ट में प्रैक्टिस करना चाहती थी अब गोची बावली में आपकी प्रैक्टिस चैसी चल रही है गच्छी बावली में प्रैक्टिस बहुत अच्छा चैसर मैं यह चूज किया क्योंकि अभी अलम्पिक स्टेरियम बात बड़ा है और वो एसी और वो शार्टिस कर रही है तो इसी लिए मैं यह सोचा की ठीक है अगर अशा स्टेरियम है तो क्यो ओ अपर्चिनिटी है तो क्यो ने के लूख करके अपेडिवारी से उगर प्रैक्टिस कर हुँ सर। ऑविस्टी मैं गौश्में तेवटमें से लिया ता सर। आपके परिवार जन भी मेरे सामने है, मैं उनको प्रणाम करता हूँ. मुझे याद आता है कि गोपी चैन जी ने एक इंटर्व में कहा था, कुनोंने रियो ओलेम्पिक पहले आपका फोन ले लिया था, आपको आई स्क्रीम भी खाना फॉलाओ ने किया था, अभीपी आपके आपके आई स्क्रीम खारे पर पापत दी लगी हुए, या कुछ ओलम्पिक्स है तो तैयारी कर रही हूं तो विसली तोड़ा डाइट कंजोल तो करूंगी तो आइसक्रीम उतना नहीं काती हूं से बस कभी कभी काती हूं देगे सिंदु जी माता पिता दोनों खुद स्पोर्ट में रहे हैं और इसलिए मेरा मन करता है आज मैं उनसे भी एक बात जरूर करूंगा आपको नमश्कार आप यह बताईए जब किसी बच्चे की रुच्ची खेल में जाने की हो तो कई परेंट्स के लिए बहुत मुश्क बस सर पेरिंट्स यह जानना चाहिए कि अगर अपने बच्चे हेल्थ वाइस अच्छे होंगे तो सुब कुछ बड़ा होगा क्योंकि आप तोड़ा खेलेंगे तो आपका हेल्थ अच्छा होगा आपका कॉंसेंट्रेशन बढ़ेगा हर इस्यूस में आप लोग आगे बढ आने के लिए कैसी प्रेंटिंग करने होती है सर प्रेंटिंग तो फस्ट पेरेंट्स ही तो डेडिकेट करना चाहिए सर कि कुछ एंकरेज करना है वी आप तो मोटिवेट देम अड आप तो जानते हैं गवर्मेंट तो हर तरह से हर किलाडी को सब फेसलिटी दे रहे हैं सो हमारे बच्चों को समझाते हुए देश का नाम ऊपर करने के लिए बेटा महिनत करना है और अच्छा नाम कमाना है करके हम उनको प्रोट सहित करके हर जो भी बच्चों को हम यह पहले सिखाना है कि रस्पेक्ट देना जो भी है रस्पेक्ट दो और उनका आशिर्वाद लो शिंदु जी आपके माता पिता ने आपको विश्व चेंपियन बनाने के लिए बहुत त्याग किये है उन्होंने अपना काम कर दिया है अब आपकी बार ही है आप खुब महनत किजिए और मुझे विश्वास है कि इस बार भी आप जरूर सफल होगी और इदर सफलता के बाद मेरा मिलना होता ही आप लोगों से तो मैं भी आपके साथ हैस्क्रिप खाऊगा आईए नमस्कार्टी एला से बात करते हैं एला नमस्ते नमस्ते सर केम चो एला अवे गुजराती बोले जग नहीं हाँ सर थोड़ू कावड़े चे मनें एला मुझे बताया गया कि आप पहले एथलेट्स कि में जाना चाहती थी फिर ऐसा क्या ट्रिगर कर गया कि आपने शुटिंग को अपना लिया सर मैंने अक्चलि काफी सारे स्पोर्च किया थे शुटिं के पहले मुझे बचपन से ही स्पोर्च बहुत ही पसंद था एथलेटेग्स, बाड मेंटें, जूड़ अगेरा ट्राइ किया था लेकिन जब मैंने शुटिंग शुरू किया तब मुझे एक बहुत ही जादा excitement मिला था इस game में क्योंकि हमको बहुत जादा carry रहना होता है बहुत जादा calmness चाहिए होता है तो sir बस वो जो calmness चाहिए थी वो थीने मेरे पास तो I was like कि ठीक है इससे ही बहुत कुछ सीखने मिलेगा मुझे इस game से तो उसी से sir बहुत जादा लगाओ हो गया game से अभी मैं दूरदर्शन पे एक कारकम देख रहा था उसमें मैं आपके माताजी पिताजी को सुन रहा था और वो संसकारदाम में आपने इसका प्रारम किया था इसका पुरा वरनन कर रही थी और वहां का बड़ा गर्वल के बाई जा करके वो आपको याद कर रही थी अच्छा स्कूल से ओलेंपिक तक बहुत सारे युवा आपकी जर्णी के बारे में जानना चाहेंगे देखिए मैं मनिदेकर का ML था और आप मनिदेकर में रहते हैं और जब मैंने खोकरा में मेरे सेग्मेंट में सबसे पहले स्पॉर्ट अकेडमिक जोड़ी तो तुम लोग आप लोग खेलने आते थे तब तो बच्ची थी और आज मुझे देखने के बाद बड़ा गर्व होता है तो बताईए कुछ अपनी बात सार मेरी शूटिंग की प्रोफेशनल जर्नी संस्कारदाम से ही शुरू हुए थी मैं टेंट स्टैंडर में थी तो मॉम डैड का ही कॉल ता कि आप स्पोर्ट चाहि करके देख लीजे अगर आपको इतना इंटरेस्ट है तो कर लीजे करके उन्होंने बोला था तो स्पोर्स मैं अच्छी रही है क्योंकि क्यार अब जब मैं फर्स्ट ओलंपिक्स के लिए जा रही हुं सर तो बहुत प्राउट फिल होता है कि इतने लोगों के मदद इतने लोगों में मेरे इतना सपोर्ट किया, मोटिवेट किया और हमेशा गाईड किया है सर तो काफी अच्छा जो है और हमारे कॉलेज को थांक्स करना चाहूंगी क्योंकि एक भी टाइम ऐसा ने था कि जब उन्होंने मुझसे बोल दिया हो कि नहीं आपको कंपल सरी आके ये चीज करनी पड़ेगी उन्होंने मुझे इतनी चूट दी थी मेरे लिए एक्जाम्स भी वो लोग स्पेशल कर आपकी जनरेशन हैं अपने इतनी कम उपर में विश्वस्तर पर सफलता प्राप्त की आप इसे में देश को उमीद है कि खेल के सबसे बड़े मंच पर भी आप इसी आत्रा को जानी रखेंगी मेरी आपको बहुत चुट कामना है और आपके माताई जी प्रताई जी को भी मेरा पुणाम है बड़ा कम आईए हम सवरब चौधी से बात करते हैं अश्कार सर आपने इतनी कमर उम्र में ही अलेंपिक के लिए क्वालिफाइ कर लिया है कैसे और कब आपका ये मिशन शुरू हुआ सर 2,015 में मैंने सुटिंग अपना स्टाट किया था हमारे पास के गाउं में एक सुटिंग अकेडमी ए वहापे मैंने स्टाट किया में फैंपली ने भी काफी सपोर्ट किया मुझे उन्हाने खुदी कहा कि जब तुछे इतना पसंद है तुट ठाई करना चाहिए तो मैं तो आज हम यहां पर आपके परिवार जन भी बड़े गर्व के साथ आज हम दर्शन हो रहे हैं उनके भी कि देखिए सहरव क्या कमाल करेगा सब उनके आखों में बड़ा बड़े सपने दिखाई दे रहे हैं देखे सहरव मेनत के साथ साथ सुटी में मानसिक एकागरता की भी भहत जरूर होती है इसके लिए आप योगर वगरे करते हैं या कुछ और तरीका आपका है जो मुझे भी जानने में खुशी होगी देश के नौजवानों को भी जानने में कुछ ही होगी सर मेडिटेशन करते हैं अपना योगा करते हैं सुभा सर सांत रहने के लिए यह तो हमें आप से जानना चाहिए कि आप इतने बड़े मतलब पूरे हिंदुस्तान को संब्धाल तो आप उसके लिए क्लिक कर्नी है तो आप को क्या लगता है पहले तो नहीं करते हुँ नहीं जब मैं घर पर जाता हूं तोid में जो दोस्त है और से लीते मेरे जो पिस्टे के साथ मेरे लिए करेंगे और भविश में भी बहुत आगे आएंगे आपको और आपके परिबार जनों को मेरा पुणाम आएए हम सरत कमल जी से बात करते हैं सरज जी नमस्ते सरज आपने तीन ओलिम्पिक्स में भाग लिया है आप तो बरे जाने माने खिलाडी है आप उन हुआ खिलाडियों को क्या सुझाव देंगे जो पहली बार ओलिम्पिक में देश का प्रजिनिति तो कर र यह कफी एक नया सिचुएशन में हो रही है बलकि यह COVID-19 के ताइम में हो रही है तो पिछले तीन जो अलुपिक्स था ऐसे अनुपफ कुछ भी नहीं था जहां पर हमारा कॉंसेंट्रेशन पूरी स्पोर्ट से हटके जो हमारी सेफटी के लिए है जो प्रोटो कॉल्स में जान जले मगर इस बार स्पोर्स के अलावा हमें बाकी कुछ में भी ध्यान देना पड़ है तो मैं यही बूलो कि जो जो नए जारे हैं परले ओलम्पिक्स में हां जाने से पहले हमें इस मतलब sports sports olympics बहुत इस बहुत इस बहुत इस अगर हम प्रोटो कोल्स और यह सही नह ओलम्पिक्स चले जाते हैं तो हमारा पूरा ध्यान हमारा sport में होना ज़ी जब तक हम जाएंगे ठीक है कोशिश करेंगे कि sport में भी रखते हैं और अपना प्रोटो कॉल्स में रखते हैं जैसे वहां पे चलेगे complete focus on अपना sport के लिए सरद्जी आपने जब खेलना शुरू किया था तब और अब आपको लगता है कि टेबल टैनिस को लेकर कुछ बढ़लाव आए है स्पोर्ट से जुड़े सरकारी डिपार्टमेंट्स की अप्रोच में आपने कुछ बढ़लाव मैस्वस किया है बहुत सारे फरक हुए है सर जैसे 2006 में जब मैं पहली बार की मेडल जीता था और अपकी बाठ्वी ऐटीन में जब हम सब मिल के गोल्ड मेडल सीथे जैसे मनिका बात्रा ने भी जीती थी ती तो फर्स्ट विमें फीमेल इंडियन टेबिटेनस प्लेयर तो उने दो जीते हम में भी मैं जीते है और आठ मेडल जब आये वो 2006 की और 2018 में बहुत फरक्ती में तिंग यही था कि स्पोर्ट्स एक प्रोफेशनल फील्ड बना जब 2006 में तब मैं जीता था तब स्पोर्ट्स में उतना प्रोफेशनल ने थी हाँ इंडेस्री एक तब भी भी वो एक्स्टा करिए मताब पढ़ाई सब्स एक साइड लैंग अब अब ही ऐसे नहीं है बहुत इंपोर्टेंस द करियर बनाने में एक प्रोफेशनल बनने में प्रोफेशनल बनने में वो अभी बहुत जादा है और बहुत सारे बच्चेंड बहुत सारे बच्चे को भी उ एक तुड़आ बहुत infection में दी हैstat ऑन्रा एक कफिडेंस मिलती है कि मेरा वच्चा अगर प्तों सपोर्स पे भी नहीं बलकि बड़े इवेंट का बहुत विशाल अनुभव है मुझे लगता है कि अनुभव आपके काम तो आएगा ही साथी टोक्यो अलेंपिक में भाग ले रही देश की पूरी टीम के काम आने वाला है आप एक बड़े की भूमिका में इस बार एक प्रकार से पूरी टीम क एक विश्यस भूमिका भी आपके सामने आई है और मुझे विश्वास है कि खुद के खेल के साथ साथ उस पूरी टीम को समालने में भी आपका बहुत बड़ा योगदान रहेगा और आपको उसे बग्व में निभाएंगी मुझे पूरा वरोसा है मेरी आपको बहुत शु और मुझे दिख रहे हैं उनको विवेरा नमन को आईए मझा बत्राजी से बात करते हैं मनिका जी नमस्ते समय मनिका मुझे बताया गया है कि आप टैबल टेनिस खेलने के साथ गरीब बच्चों को यह खेल सिखाती भी है उनकी मदद भी करती है आप खोडी युवां है पुने में खेलती हूँ तो वहाँ आई थी तो मैंने तो बहुत अलग था मेरे लिए तो मुझे ऐसा लगा कि इनको जो चीजे नहीं मिली या पहले नहीं कर पाए तो मुझे इनको है करनी चाहिए कि ये भी में को फॉलो करके अच्छे प्लेयर बन सके मुझे उनको देखके मोटिवेशन मिलता है कि इतनी सी छोटी सी उमर में और पहले किसी का साथ नहीं और इस उमर में इतना अच्छा खेल रहे हैं तो बहुत मोटिवेशन मिलता है को देखके मैंने देखा है कि आप अपने मैच में कभी कभी अपने हाथ पर तिरंगा प्रेंट करती है इसके पीछे के सोच अपने प्रेणा के बारे में सब्सक्राइब करेगी मेरी आपको बहुत चुप कामना है आपके सभी साथ पुरे परिवार ने खेलों के लिए इतना कुछ देश को दिया है इस पहचान की विज़र से थोड़ा एक्स्ट्रा प्रेशर थोड़ी जादा जिम्मेदारी तो नहीं और जाती है तो जिम्मेदारी तो बिलकुल आती है क्योंकि फैमिली ने जो काम स्ट्ट किया है वो खतम करना है और準ो सपना अलम्पिक्स का लेके स्कार्ट किया था वो जब मैडल आएगा उसके बाद इसाइज खतम होगा तो उमीद तो है सर पुरे देश की उमीद है फैली तो नहीं है अच्छे से खेलेंगे और देश को स्राउड करने का बिलकुल मोका देंगे देखे पिछली बार आपको रियो अलम्पिक में चोट की वज़े से हटना पड़ा था पिछले साल भी आप बिमार थी आपने इन सारी बाधाओं को पार कर शांदार प्रदर्शन किया इतने स्ट्रेस को सक्षेस में बदलना यह अपने आपने बहुत बड़ी बात है यह कैसे हमें परफूम करना है तो हमें मेंटल स्टोंग रहना पड़ता है और एज अथलीट मैं सोचती हूं कि हमें यह जरूरी है उस लेवल पे ले जाने के लिए वो पुछ करने के लिए सो फैमिली का एक बट बड़ा रोल रहता है आपके पीछे तो फैमिली का सपोर्ट रहता ह तो एसे कहीं पर रुकना नहीं है क्योंकि वो रुकना नहीं है इसलिए वो हमें पुछ कर रहे हैं वो काफी चीदे हैं सर उस टाइम पर याद आती है तो हम उसके लिए लगे रहते हैं चाहिए इंजरी हो चाहिए कोई भी चीज आई मुझे तो पूरा यकिन है कि आप टोक्यों में बहुत शांदा प्रसंद करने वाली है क्या हम उम्मीद करें कि आप पर भी एक फिल्म आने वाली है सर बस आप लोग की दुआ है और चाहेंगे कि आपके माता पिताजी भी जुड़े हैं आपके पिताजी तो आपके घुरू भी है एक प्रकार से ज़रा मैं पिताजी से बात जुरू करना चाहूंगा आपसे मेरा सवाल ज़रा थोड़ा हट करके है जब कोई फीट और तंदुरस होता है तो हमारे देश में कहते हैं कौन सी चक्की काटा खाते हो तो फोगाट फैबिली अपनी बेटियों को कोन सी चक्की काटा खिलाती है वैसे यह जताई कि वीनेश को क्या मंत्र देकर टोक्यो भेज रहे हैं आप देखिए जो चक्की काटा की है हम जो अपने गाहों के दरकी चक्की काटा खाते है और अपने देशी के उसका और गाय बैस का दो जाही मक्ष ने खिलाया रिशेटी और वीनेश का जो पिछली ब जो जो सारे देश को मिल थी उस्टें जो सारे देश को तुफ आता मानतों पुता जी मावाप हूं तुफ होना था ता ता अज जो मेरी पिट्टी पूरा सुमूद है मंत एक हिवादा किया था अगर अगर और अलपी गेम अन्द लेकर आओ तो भी मैं एर्पोर्ट पर ले अपने अपने परिवार से जो सीखा है जरूर वो इस ओलिम्पिक में देश के काम आएगा मेरी आपको बहुत बहुत खुट्ट कामना है आपके माता पिता जी को मेरे प्रणाम है आईए हम साजन प्रकास जी से मिलते हैं साजन जी नमस्ते मुझे पताया गया है कि आपकी तो माता जी ने भी athletes में देश का गवरो बढ़ाया है अपनी माताजी से आपने क्या-क्या सिखा Sir, my mother is my everything and she taught, she was a sports person in earlier days and she helped me to come over all the struggles and hurdles for this for this achievement, Sir अज़ा मुझे ये बताया गया कि आपको गहरी injury भी हो गई थी आप इसे कैसे हो बरे साजन First of all, for 18 months after the closure of pool, we had lot of struggles and with the injury we were out of the pool for so long and it was very frustrating and depressing at the first time but with my support of all the people my coaches, his wife Gauri Antean and GoSports, Kerala Police, Swimming Petition of India and FINA everyone supported me through thick and thin I think that has helped me to come out mentally strong and overcome this pain and from the injury साजन आप अलम्पिक में जाने से पहले ही भारतिये खेलों के सुने रित्यास में जगह बना रहे हैं मुझे उमेद है कि आप अपने प्रदर्शन से इस ओलम्पिक उपलब्दी को और स्वनिम बनाएंगे मेरी आपको बहुत सुपकामना हैं और आपके सारे साथ ही बड़े उत्सा के साथ इस पहारते यहां जुडे हुए हैं उनको भी मेरी बहुत बहुत धनिवाद में करता हूँ आए हम मनपृत से जी से मिलते हैं मनपृत जी नवस्ते मुझे बताया गया कि कोरोना की पहली वेव के दोरान आप सभी साथ ही बैंगलून में एक साथ रहे सब ने मिलकर कोरोना का मुकाबला किया और इससे टीम स्पिरिट पर क्या अशर पड़ा कर एक दूसरी के प्लेश के बैंग्राउंट के बारे में जाना है कि कैसे प्लेश ने अपना बैंग्राउंट साथ किया कैसी उनकी फैमिली ने सैकरिफाइज किया कि अपने बैटों को यहां तग पचाने के लिए उस चीज के बारे में जाना कि हाँ कि इसकी कैए कि मारी टीम बॉंडिंग और जादा स्ट्राउंग होगी और यह दगी सर हम लोगों ने यही मना था कि हमारे बास अभी एक और साल बागी है कि अपने आपको आफ कैसे बैतर कर सकते हैं कि अलेंपिक में होकी में हमारे देश का बहुत शांदार इत्याद रहा है एसे में स्वाभाविक हैं थोड़ी जादा जिम्मेदारी का बहुत स्वाभाविक एक बातावन बन जाता है और हर कोई चाहता है कि रेकॉर्ड बना करके रखना है और इसकी विज़े से खेल के दौरां आप लोगों को कोई एक्स्ट्रा तनाव का माहूरता नहीं होता है ना प्रणाव करता हूं उनके आशिरवाद आपके साथ बने रहते हैं और देशवासियों की शुक्ताम नहीं आपके साथ है मनप्रीत आपसे बात करते हुए मुझे मेजर ध्यान चन केडी से बावू महमत शाहिद जैसे महान होकी खिलाडियों की याद आ रही है आप होकी के महान इतियास को और उज्वल करेंगे ऐसा मेरा और पुरे देश का विश्वास है मेरी आपको बहुत बहुत शुक्तामना है और आपके परिवार जनों के मेरा पडाम है आईए अब हम सानिया जी से बात करते हैं सानिया जी नमस्ते नमस्ते सब्सक्राइब सानिय जी आपने कई Grand Slams जीते हैं बड़े बड़े खिलाडियों के साथ आपने खेला है आपको क्या लगता है कि टैनिस का चेंपियन बनने के लिए क्या खुबिया होनी चाहिए क्योंकि आज कल मैंने देखा है कि टीर 2, टीर 3 सीटी में भी आप लोग उनके हिरो हैं और वो टैनिस ठीखना चाहते हैं जी सर, I think tennis एक ऐसा global sport है जिसमें जब मैंने स्टार्ट किया था 25 साल पहले तो जाहरी बात है जादा लोग tennis खेलते ने थे लेकिन आज जैसे आप कह रहे हैं बहुत सारे आसे बच्चे हैं जो टैनिस राकेट उठाना चाहते हैं और जो प्रोफेशनल बनना चाहते हैं जो बिलीफ करते हैं कि वो टैनिस में एक बड़े खिलाडी बन सकते हैं उसके लिए आपको जाहरी बात है महनत की जरुवत होती है सपोर्ट, लगान और बहुत-बहुत सारी I think destiny भी एक रोल प्ले करती है इसमें लेकिन महनत के और टालेंट के बगएर कोई भी चीज में कुछ नहीं होता चाहे वो टैनिस हो या कोई भी स्पोर्ट हो और अब फसिलिटीज भी बहुत अच्छी हो गए हैं 25 साल पहले से आपके साथ ही अंकीता रहिनी के साथ आपकी पांटरशिप कैसी चल देगे आप दोनों की तयारी कैसी है अंकीता एक यंग खिलाडी है बहुत बहुत अच्छा खेल रही है हाल में और I'm very excited to play with her हम last time last year खेले थे February में जो Pet Cup के mattress है और उसमें हमने काफी अच्छा प्रदर्शन किया था लेकिन we are looking forward to going to Olympics जैसे मेरा चौता Olympics है उसका पैला Olympics है तो थोड़ा सा अभी मेरे उमर के साथ यंग पैरों की जरुवत है तो I think वो प्रवाइड कर रहती है चानिया आपने पहले भी sports के लिए सरकारी विभाग हुए है कि उसके कामकाज को भली भात ही देखा है पिछले पांच-छे साल में आपको क्या बदलाव मैसुस हुआ है जैसे मैंने कहा I think पांच-छे साल ने जब से हमारे पास Commonwealth Games हुआ है सर तब से I think कि बिलीफ जो आगया है कि हमारे country में से क्रिकेटर के अलावा भी बहुत सारे ऐसे sports person है जो देश के लिए नाम कमाते हैं और देश के लिए बहुत अच्छे मुकाम पर पहुंचाते हैं I think वो बिलीफ धीरे धीरे लास पांच-छे साल में और भी बढ़ गया है और आप तो government और से हमें हमेशा ही support मिलता है मैं आपसे जब personality मिली हो आपने हमेशा मुझे यही का है कि आप हर चीज में साथ देंगे तो इसी तरह पांच-छे साल में बहुत कुछ और उलिंपिक लास्ट उलिंपिक से आप छी सारा फर्ख कंगे मैं दो साल आप दी जाहरी बात है जब मैं मेरा बच्चा हुआ था तो लेकिन तब से लेकर आप टक मैं जो लास्ट एर से आई हूं मुझे बहुत सारा फर्ख नगर आए सानिया आप चेंपियन भी है, फाइटर भी है, मुझे उम्मीद है कि आप इस अलिम्पिक में जादा बैतरीन और सफल खिलाडी बनकर उबरेगी, मेरी आपको बहुत-बहुत शुब कामनाय है, आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा, वैसे सभी से बात नहीं हो पा कारकम में मेरे साथ उपस्तित, देश के खेल मंतरी, स्रिमान अनुराक ठाकूर जी, अपसे कुछ दिन पहले तक, खेल मंतरी के रूप में आप सब के साथ बहुत काम किया है, ऐसे हमारे वरतमान कानून मंतरी स्रिमान कीरन रिज्जु जी, खेल राज मंतरी, हमारी यंगेस मिनिस्टर हैं हमारी टीम के, शिमान निशित प्रामानिक जी, स्पोर्ट से जुड़ी समस्ताओं के सभी प्रमूख, उनके सभी सदस्या, और टोक्यो अलेंपिक में हिस्सा लेने जा रहे हैं, सभी मेरे साथियों, सभी खिलाडियों के पर पार्चित हुई हैं, लेकिन मुझे और अच्छा लगता, यदि मैं आप सभी खिलाडियों को यहां दिल्ली के अपने घर में खोस करता, आप लोगों से रूवरू मिलता, इसके पहले मैं हमेशा करता रहा हूं, और मुझे मेरे लिए वो अवसर बड़ा उमंग का आवसर रहता है, लेकिन इस बार कोरोना के कारणों वो संभव नहीं हो पा रहा है, और इस बार आदे से अधिक खिलाड़ी हमारे पहले सी विदेशों में उनकी ट्रेनिंग चल रही हैं, लेकिन बापिस आने के बाद मैं आपको वादा करता हूं, आप सब के साथ मैं जुरूर सु अधियारियों का तरीका बदल गया, बहुत कुछ बदला हुआ है, अब तो अलेम्पिक शुरू उने में सरफ दस दिन बचे हैं, टोक्यों में भी एक अलग तरह का माहूल आपको मिलने वाला है, साथियों, आज आप से बात्चित के दोरान, देश को भी पता चला, किस कठ पिछली मन की बात में मैंने आप मैंसे कुछ साथियों के इस परिश्रम की चर्चा भी की थी, मैंने देश वासुर से आगरभी किया था, कि वो देश के खिलाडियों के लिए, आप सभी के लिए चियर करें, आपका मनोबल बढ़ाएं, मुझे ये देखकर आज खुशी होत होती हैं कि देश आपको चियर कर रहा है, हाल के दिनों में हैश्टेक चियर फर इंडिया के साथ कितनी ही तस्वीरे मैंने देखी हैं, सोशल मीडिया से लेकर देश के अलग-अलग कौनों तक पूरा देश आपके लिए उठखड़ा हुआ है, 135 करोर भरतियों की सुबकामनाएं खेल के मैदान में उतरने से पहले आप सभी के लिए देश का आशिरवाद है, मैं भी अपनी और से आपको धेर सारी सुबकामनाएं देता हूँ, आप सभी को देश वाद्चियों से लगातार सुबकामनाएं मिलती रहें, इसके लिए नमो एप पर भी एक खास प्रावधान किया गया है, नमो एप पर जाकर भी लोग आपके लिए चियर कर रहे हैं, आपके लिए संदेश बेज रहे हैं, साथियों, आपके साथ देश भर की भावनाएं जुड़ी हुई हैं, और जब मैं आप सभी को एक साथ देख रहा हूँ, तो कुछ चीजें common नजर आ रही हैं, और जब मैं आपको देखता हूँ, तो common बाते हैं, बोल्ड, कॉन्फिडेंट, एंड पॉजिटिव, आपमें एक common फैक्टर दिख रहा हैं, डिसिप्लीन, डेडिकेशन, और डिटर्मिनेशन, आपमें कमिट्मेंट भी हैं, कम्पिटिटिवनेश भी हैं, यही qualities न्यू इंडिया की भी हैं, इसलिए आप सब न्यू इंडिया के reflection हैं, देश के भविश्य के प्रतीख हैं, आप मैंसे कोई डक्षिन से हैं, कोई उत्तर से हैं, कोई पूरव से हैं, तो कोई पुर्वत्तर से हैं, किसी ने अपने खेल की शुरुवात गाउं के खेतों से की हैं, तो कई साथी बच्पन से ही किसी स्पॉर्ट एकेडेमी से जूड़े रहे हैं, लेकिन अब आप सब यहां टीम इंडिया का हिस्सा है, आप सब देश के लिए खेलने जा रहे हैं, यही डाइवर्सिटी, यही टीम स्पिरिट ही एक भारत, त्रेश्ट भारत की पहचान है, किस तरह आज एक नई सोच, नई एप्रोच के साथ अपने हर खिलाडी के लिए साथ खड़ा है, आज देश के लिए आपका मोटिवेशन बहुत महतोपून है, आप खुल कर खेलें, अपने पूरे सामर्त के साथ खेल सकें, अपने खेल को, अपनी टेकनीक को और निखार सक के इसे सर्वोच्व प्रात्वित्ता दी गई है, आपको याद होगा, अलेंपिक के लिए एक हाई लेवल कमिटी का गठन काभी पहले ही कर दिया गया था, तारगेट अलेंपिक पोडियम स्कीम के तहत, सभी खिलाडियों को हर संभव मदद दी गई, आपने भी इसे अनु उन्हें भी आप महसूस कर रहे हैं, मेरे साथियों आप देश के लिए पसिना बहाते हैं, देश का जंडा लेकर जाते हैं, इसलिए ये देश का दाइत्व है कि आपके साथ जटकर खड़ा रहे, हमने प्रयास किया है, खिलाडियों को अच्छे ट्रेनिंग केंप्स के आज खिलाडियों को जादा से जादा इंटरनेशनल एक्स्पोजर भी दिया जा रहा है, स्पोर्ट से जुड़ी समस्तानों में आप सब के सुझाओं को सर्वोपरी रखा, इसलिए इतने कम समय में इतने बडलाव आप आए हैं, साथियों जैसे खेल के मैदान में मैनत के स बात सही स्ट्रेटेजी जुड़ जाती हैं, तो जीर्ट पक्की हो जाती हैं, यही बात ग्राउंड के बाहर भी लागू होती हैं, देश ने खेलो इंडिया और फिट इंडिया जैसे अभ्यान चला कर मिशन मोड में सही स्ट्रेटेजी किसमें काम किया, तो परनाम भी आप खिलाडियों ने ओलेंपिक के लिए क्वालिफाई किया है पहली बार इतने जादा खेलों में भारत के खिलाडी हिस्सा ले रहे हैं कई खेल ऐसे हैं जिन में भारत ने पहली बार क्वालिफाई किया है साथियों हमारी यहां कहां जाता है अभ्यासात जायते नुनाम वितिया प्रकृती है अर्थात हम जैसा अभ्यास करते हैं जैसा प्रयास करते हैं धीरे धीरे वो हमारे स्वभाव का हिस्सा हो जाता है इतने समय के से आप सब जीतने के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं आप सब को देखकर आपकी इस उर्जा को देखकर कोई संदेह बचता भी नहीं है आपको और देश के युवाओं का जोस देखकर ये कह सकता हूं कि वो दिन दूर नहीं जब जीतना ही न्यू इंडिया की आदत बन जाएगी और अभी तो ये शुरुवात हैं आप टोक्यो जाकर जब देश का परचम लहराएंगे तो उसी पूर्य दुनिया देखेगी हाँ ये बात जरूर याद रखना है कि जीतने का प्रेशर लेकर नहीं खेलना है अपने दिल दिमाग को बस एक ही बात कहिए कि मुझे अपना बेस परफॉर्म करना है मैं देश वाशियों से भी एक बार फिर कहूंगा चीर फ़र इंडिया मुझे पूरा विश्वास है आप सब देश के लिए खेलते हुए देश का गौरों बढ़ाएंगे नए मुकाम हासिल करेंगे इसी विश्वास के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद मेरी बहुत-बहुत सुपकामना है और आपके परिवार जनों को मेरा विशेष प्रनाम बहुत-बहुत धन्यवाद मैं संपूर्ण खेल जगत की तरफ से आदर्निय प्रिदान मंत्री जी का धन्यवाद करता हूँ सर आपके मार्क दर्शन से हमारे खिलारी बहुत उत्साहित हुए हैं धन्यवाद